नमस्कार दोस्तों, आपको अपने Technical Braj चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी आप अपना yono SBI जैसे ही आप खोल रहे हैं और इसमें Login करते हैं तो आपसे User Id password मांगता है और वो आप भूल गए हैं दोनों ही, User Id और password. चलिए मैं आपको बताता हूँ सेटअप बाय सेटअप। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना yono SBI खोल लिया। जैसे ही मैं यहाँ पे देखिए yono SBI को ओपन करता हूँ और यहाँ पे Login करने के लिए यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर सेलेक्ट करता हूँ जो मेरा नंबर बैंक में रजिस्टर है। ओके, तो उसको यहाँ पे करता हूँ सेलेक्ट। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये डिटेक्ट करता है ना कि आपका ये नंबर उस बैंक में रजिस्टर है कि नहीं SBI का। तो चलिए यहाँ पे OTP भेजेगा, उसके बाद ये डिटेक्ट कर लेगा, फिर आगे का मैं प्रोसेस बताता हूँ। दोस्तों आप ये वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, मिस मत करिएगा, जिससे कि एक भी स्टेप अगर आप मिस कर लेंगे तो हो सके कि आप आगे का समस्या का समाधान नहीं हो पाए आपका। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैं प्रोसेस पे क्लिक करता हूँ और फिर यहाँ पे आपको यूज़र नेम डालना रहता है और इंटर password डालना रहता है, जो आपका password रहता है। तो यही दोनों आप भूल गए हैं, तो इसको कैसे फॉरगेट करेंगे इसी के बारे में बताऊंगा। तो सेटअप बाय सेटअप बताता हूँ। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको इसको क्लोज कर लेना है और आपको अपने गूगल क्रोम या कोई भी ब्राउज़र हो इसे खोल लेना है और यहाँ पे आपको गूगल क्रोम खोल के और यहाँ पे आपको सर्च मारना है ऑनलाइन SBI। जैसे ही आप ऑनलाइन SBI search मारेंगे तो आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए W W dot online S B I dot S B I करके URL होगा, इसी पे आपको क्लिक करना है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। ओके साथियों, देख लीजिएगा URL यही होना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे Login पे क्लिक करना है। दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। ओके, फिर यहाँ पे कंटिन्यू टू Login पे क्लिक करना है, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर आपको क्या करना है, नीचे आना है। यहाँ पे भी आपको User Id password मांगेगा, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना। सिंपल सी बात, आपको नीचे आएंगे तो नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा forget user name and login password, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसका दूसरा एक पेज खुल जाएगा और यहाँ पे आपको पहले अपना username forgot करना होगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, क्योंकि username आपको पता नहीं है तो आपको इस पर क्लिक करके और यहाँ पे आपको forgot username सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देखिए जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ डिटेल मांगेगा आपका username बताने के लिए, ये बताएगा आपको। यहाँ पे CIF number, तो CIF number आपका जो पासबुक है, पासबुक पर आपको देखने को मिलेगी, वो CIF number यहाँ पे डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा, कौन से देश से हैं। फिर यहाँ पे वो नंबर डाल दीजिएगा जो आपका इस बैंक में रजिस्टर होगा। उसके बाद ये जो नीचे कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है वो कैप्चा कोड यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करिएगा। तो चलिए मैं सारा डिटेल फिल करता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पे सारा डिटेल फिल कर दिया। फिर यहाँ पे नीचे सबमिट पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे मैं सबमिट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं साथियों, आपके सामने एक OTP भेजा जाएगा। उस नंबर पे जो नंबर डाले होंगे वो OTP यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। ओके, तो यहाँ पे मेरे को OTP आया था, यहाँ पे चौहत्तर छिहत्तर छिहत्तर।
यहाँ पे मैं ओटीपी डाल दिया, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका यूज़र नेम यहाँ पे दिखा देगा कि कौन सा आपका यूज़र नेम है। तो ये इसे याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। अब चलिए आपको फॉरगेट आपको पासवर्ड करना है, तो उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे यूज़र नेम में पता चल गया, अब पासवर्ड पता करना है। तो पासवर्ड पता करने के लिए फिर से आपको ऊपर आपको सर्च मारना है ऑनलाइन एसबीआई। ओके, फिर से जैसे सर्च मारेंगे जो सेम प्रोसेस है फिर से वही क्लिक करना है, फिर यहाँ पे लॉगिन पे जाना है। ओके, उसके बाद फिर से आपको कंटिन्यू टू लॉगिन क्लिक करना है और फिर से आपको यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है एक option forget user name and password, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे जो आप सेलेक्ट किए थे यूज़र नेम पासवर्ड, मतलब यूज़र नेम पता करने के लिए, तो आपको यहाँ पे ऊपर वाला पे ही सेलेक्ट रहने देना, फॉरगेट माई लॉगिन पासवर्ड, तो इस पर सेलेक्ट करके और आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद यहाँ पे कुछ डिटेल सबमिट करना है, जैसे कि ऊपर दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम डालना है, फिर आपका जो अकाउंट नंबर है वो डालिएगा, फिर यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट करिएगा, फिर मोबाइल नंबर डालिएगा जो आपका इस बैंक में होगा रजिस्टर, और फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वो डालिएगा जो आपका आधार कार्ड पैन कार्ड पे होगा। ओके, उसके बाद यहाँ पे जो ये कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है यहाँ पे फिल करके सबमिट पे क्लिक करना। तो चलिए मैं सारा डिटेल फिल करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सारा डिटेल फिल कर दिया। यहाँ पे जब भी आप डेट ऑफ बर्थ डालिएगा तो यहाँ पे स्लैश लगा के डालिएगा, जैसे कि आपका जो आपका डेट होगा, फिर मंथ होगा, फिर ईयर होगा, मतलब डेट फिर स्लैश फिर मंथ फिर स्लैश फिर ईयर, फिर उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो जो आपका जो मोबाइल नंबर होगा उस पर फिर से ओटीपी भेजा जाएगा। ये देखिए आठ सौ तिहत्तर दो सौ तीस, तो ये ओटीपी यहाँ पे डालना है। ओके, तो चलिए ये ओटीपी डालता हूँ, फिर कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही मैं इस पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए using ATM card detail, using profile password और reset your login password with branch activation. तो आपको तीनों में से कोई अगर आपके पास डिटेल है तो आप आराम से इजीली तरीके से आप अपना पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। अगर प्रोफाइल पासवर्ड है तो आप प्रोफाइल पासवर्ड पे क्लिक करके आप पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। तो सबसे ईजी तरीका मैं बता रहा हूँ यहाँ पे यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल। तो जाहिर सी बात है आपके पास एटीएम कार्ड होगा ही, तो उस पर क्लिक करके आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो भी आपका एटीएम कार्ड होगा वो यहाँ पे शो कर देगा, जो आपका एक्टिव होगा इस बैंक से रिलेटेड। तो मेरे पास ये वाला एटीएम कार्ड है जो कि एक्टिव है, तो इसको हम यहाँ पे क्लिक करके सेलेक्ट करके यहाँ पे टिक करके यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कार्ड होल्डर नेम पूछेगा, फिर यहाँ पे कार्ड से जुड़ी यहाँ पे एक्सपायरी डेट है वो डालना होगा। फिर जो आपका पिन, जो आप पैसा निकालते हैं एटीएम में जाकर, जो चार अंक का पिन जो वहाँ पे दर्ज करते हैं वही यहाँ पे आपको लिखना होगा। उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है यही कैप्चा कोड यहाँ पे फिल करना है, फिर आगे प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। तो चलिए ये सारा डिटेल भरता हूँ।
तो दोस्तों मैं यहाँ पे सारा डिटेल फिल कर दिया। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रोसेस पे क्लिक करना है नीचे। जैसे ही आप प्रोसेस पे क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको your debit card validation यहाँ पे सक्सेस कर दिया। उसके बाद आपको क्या करना होगा, बोल रहा है कि please do not refresh page, ये ऑटोमेटिक रिफ्रेश करेगा। देखिए यहाँ पे कुछ नहीं करना है, थोड़ा देर वेट ही करना है। ऑटोमेटिक रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे इस पेज पे आ जाएंगे। फिर यहाँ से आपको से बोला जाएगा कि आप अपना नया password जो Login Password है यहाँ पे बनाना है। तो, तो दोस्तों यहाँ पे नया password बनाने के लिए आपको यहाँ पे आपको अक्षर लिखना है, फिर आपको अंक लिखना है, फिर आपको जो स्पेशल कैरेक्टर है वो यूज करके आपको यहाँ पे लगभग छः अंक का यहाँ पे password आपको बनाना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है। तो जो password ऊपर बनाएंगे वही password नीचे बनाइएगा। स्ट्रॉन्ग password बनाकर सबमिट पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं डालता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो आप password बनाएंगे वही password ऊपर डालिएगा, नीचे डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखाई दे देगा your login password has been reset successfully. तो दोस्तों जैसा कि आप user name username पता कर लिया और password भी आप बना लिया। अब चलिए Login करता हूँ यहाँ पे Yono SBI App को खोलकर। ओके, तो यहाँ पे चलिए रजिस्टर now पे क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ पे अपना सिम सेलेक्ट करता हूँ जो इस बैंक में रजिस्टर है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो वेरीफाई करेगा आपका जो सिम है। ओके, यहाँ पे लाइव प्रोसेस बता रहा हूँ, देखिएगा आप मिस मत करिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे वेरीफाई हो गया। उसके बाद प्रोसेस पे मैं क्लिक करूँगा। फिर यहाँ पे username और password आपको डालना है जो अभी आप बनाए हैं नया नया। तो यहाँ पे username और password डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए जैसे मैं सबमिट पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे ओटीपी एक भेजा जाएगा। फिर यहाँ पे ओटीपी डालेंगे, उसके बाद आप इसमें Login हो जाएंगे। यहाँ पे ओटीपी डाल देंगे, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एम पिन बोलेगा सेट, सेट करने के लिए, तो आप यहाँ पे एम पिन नया बना लीजिएगा। तो चलिए बनाता हूँ। तो यहाँ पे मैं एम पिन बना लिया, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। ओके, जो एम पिन ऊपर बनाएंगे वही एम पिन नीचे बना के नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे अब आ गया congratulation you have successfully registered. तो यहाँ पे मैं यहाँ पे सक्सेसफुली रजिस्टर हो गया हूँ Yono SBI के ऐप में, देख सकते हैं। अगर फिर भी कोई दिक्कत हुई है इससे जुड़ी तो नीचे ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके।